हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम पढ़ेंगे number of atoms per unit cell okay unit cell आपको पढ़ाई हुई है तो एक unit cell में कितने Atoms होते हैं, ठीक, वो हम पढ़ेंगे, वो भी क्यूबिक क्रिस्टल में, जो क्यूबिक सिस्टम होता है, ठीक है। तो हमें ऐसा क्यों पढ़ना पड़ रहा है? आप सोच रहे होंगे कि unit cell में जो भी Atoms होते हैं या जो भी मॉलिक्यूल होते हैं, गोले गोले जो बनाए रहते हैं, उनको प्लस कर दो, बस उतने हो गए एटम। पर ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जो भी unit cell होती है ना, वो दूसरे unit cell से, मतलब और भी unit cell से टच होती हैं, ठीक है, क्रिस्टल में उसके एडजेसेंट में और भी unit cells होती हैं, ओके। अगर वो टच होता है तो जो भी आ, क्या कह सकते हैं Atoms होते हैं, जो भी पार्टिकल्स होते हैं ज़्यादातर वो क्या होते हैं, दूसरे unit cell से भी शेयर्ड होते हैं, ठीक। तो इसलिए फिर हम पढ़ते हैं number of atoms per unit cell कि कितने एटम होते हैं किसी भी unit cell में, ठीक है। तो चलो ठीक है, ये चीज़ें तो आगे आ, समझ में आ जाएंगी। पहले आप क्यूबिक सिस्टम में हमारे पास थ्री टाइप के unit cell बनते हैं। एक हो गया सिंपल और primitive cubic unit cell, okay, मतलब जिनके केवल कॉर्नर में एटम होते हैं, जैसे ये हो गया केवल कॉर्नर में, ओके। दूसरा है body centre cubic unit cell, जिनके बॉडी में होता है, बीच में होता है, ये देखो बीच में, ठीक। तीसरा है face centred cubic unit cell, और इसको cubic close packed unit cell भी बोल, बोलते हैं, ठीक है। तो फेस सेंटर में तो आपको पता है क्या होता है, फेस पे देखो, हर फेस पे, ठीक, हर फेस पे क्या होता है, एटम होता है, ओके। ये आया समझ में, ठीक। तो सेंटर्ड में ये दो हो गए जो आपने unit cell के दो टाइप पढ़े थे, एक प्रिमिटिव पढ़ा था, एक सेंटर्ड पढ़ा था। तो सेंटर्ड में बॉडी सेंटर्ड और फेस सेंटर्ड ये आ, ये भी हो गया, ठीक है। तो क्यूबिक में ये तीन बनते हैं केवल, ठीक है। और आपने एक और पढ़ा होगा end centred. End centred cubic में, क्यूबिक में नहीं बनता है, वो क्यूबाइडल में बनता है। क्यूबाइडल में भी ऑर्थोरोम्बिक में बनता है, जो मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक। तो उसको भी देख लेंगे अभी। खैर क्यूबिक unit cell में ये तीन होते हैं, ठीक। अब देखो आप, मुझे आ, ये फिगर चाहिए था, कहीं से मुझे मिला नहीं, तो इसलिए मैंने बुक से ही इसको फ़ोटो खींच के डाल दिया है। तो देखो ये समझाने के लिए अच्छा है, ठीक है। जो कॉर्नर में एटम होते हैं या कोई भी मॉलिक्यूल या आयन होते हैं, ठीक, जो कॉर्नर में होते हैं, ठीक, वो क्या होते हैं, जैसे देखो सपोज ये कॉर्नर पे एटम है, ठीक, इसको फर्स्ट वाला भी शेयर कर रहा है, सेकंड वाले भी कर रहा है, थर्ड वाला भी कर रहा है, फोर्थ वाला भी, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ एट्थ सब शेयर कर रहे हैं कॉर्नर पे। देख रहे हो फिगर में साफ साफ दिख रहा है, ओके। तो अगर एक एटम है उसको आठ शेयर्ड कर रहे हैं, मतलब एट unit cells उसको शेयर्ड कर रही हैं, ठीक। तो पर unit cell को कितना मिलेगा, वन बाई एट, ठीक, ऐसा भी बोल सकते हैं कि एक एटम को अगर हम उसके आठ पार्ट्स करें, आठ टुकड़े करें, तो ठीक है, तो पर unit cell को कितना मिलेगा, वन। ठीक, आया समझ में। अब, अब देखो फेस सेंटर्ड में क्या होता है, फेस पे एटम होता है, तो जैसे ये फेस पे एटम है तो ठीक है, ये एक unit cell है, दूसरी ये दो उसको शेयर कर रहे हैं, तो एक को कितना मिलेगा, हाफ मिलेगा। ओके, समझ में आया। फिर बॉडी सेंटर्ड में मिडिल में होता है, ये जरा आप देखो, बॉडी सेंटर्ड में मिडिल में होता है, ठीक, उसको केवल एक ही शेयर कर, सॉरी एक ही के पास है वो, ठीक है, वो शेयर नहीं कर रहा है, स-, समझ गए आप। तो unit cell के अंदर, पर unit cell के अंदर पूरा का पूरा एटम है। ओके, यह है समझ में। अब देखो हम थ्री टाइप के स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, वैसे एक ओपन स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर पढ़ते हैं और एक एक्चुअल पोर्शन पढ़ते हैं, ठीक है, जो हमें अभी पढ़ना है। ठीक, होते एक ही स्ट्रक्चर है, बस, आ, ऐसे में समझ में, खुले खुले में ज़्यादा समझ आता है, तो इसलिए शुरुआत में ऐसे पढ़ते हैं। ओके, तो सिंपल क्यूबिक में देखो, मैंने आपको बताया था कि कॉर्नर पे जो भी एटम होता है, ठीक, एक unit cell one by eight share करती एक एटम का, ठीक। तो देखो टोटल कितने कॉर्नर है, one two three four five six seven eight, ठीक। तो एक कॉर्नर पे उसको वन बाई एट Atoms का पार्ट मिलता है, तो एट कॉर्नर पे कितना मिलेगा, इंटू एट, तो is equal to कितना मिलेगा, वन। आए समझ में? ठीक, तो सिंपल क्यूबिक में कितना, कितने Atoms होते हैं, कितने एटम होता है, एक ही एटम होता है। आया। फेस सेंटर्ड क्यूबिक में देखो हर फेस पे एक एक होता है और कॉर्नर पे भी हैं, तो कॉर्नर पे तो ये देख दिया हमने कि कॉर्नर पे अगर होंगे तो कितना, कितना मिलेगा एक unit cell को, वन तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक। प्लस देखो फेस सेंटर्ड में मैंने ये बताया था कि हाफ मिलता है, एक unit cell को हाफ मिलता है, ठीक। तो कितने फेस हैं देखो, one two three four five six, ठीक। तो हाफ हर फेस को मिलेगा, तो इंटू सिक्स फेज है, तो is equal to ये थ्री टाइम्स कटेगा ना, तो वन प्लस थ्री फोर, ठीक। तो फेस सेंटर्ड क्यूबिक को कितना मिले, मतलब जो face centred cubic unit cell है, ठीक, उसमें कितने Atoms हैं, फोर एटम, फोर एटम है, ठीक है ना, फोर Atoms है। फिर है बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक, तो बॉडी सेंटर में मतलब बिल्कुल बॉडी के अंदर होता है, ठीक। तो हमें ये पता है कि कॉर्नर पे कितने होते हैं, वन होते हैं, ओके। और इसमें एक बॉडी के अंदर है तो कितना हुआ, एक और हुआ, ठीक। तो टोटल इसमें कितने हो गए, टू हो गए।
ठीक, तो सिंपल क्यूबिक में वन, फेस सेंटर्ड क्यूबिक में फोर और बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में टू। ओके, टू Atoms. यह है समझ में? ठीक, तो क्यूबिक में तो ये थ्री बनते हैं, सिंपल बनता है जिसको प्रिमिटिव भी बोलते हैं, फेस सेंटर्ड बनता है और body body centred cubic unit cell बनता है। ठीक है, अब एक हमने एक और पढ़ा था end centred. Okay, end centred में क्या होता है, वो भी एक फेस सेंटर्ड जैसा होता है, ठीक, पर उसमें केवल क्या होता है, अपोजिट साइड्स में ही, मतलब अपोजिट फेस, फेस बोल सकते हैं, अपोजिट फेस में ही Atoms होते हैं। ठीक, और ये किस में बनता है, ऑर्थोरोम्बिक में बनता है, जो एक क्यूबाइडल शेप होता है। ठीक है, क्या होता है उसमें, साइड्स क्या होती हैं, सारी अलग-अलग होती हैं। ठीक, और एंगल्स क्या होते हैं, अल्फ़ा, बीटा, बीटा और गामा, ये सारे 90 डिग्री होते हैं ऑर्थोरोम्बिक में। ठीक है, तो ठीक है, इसमें जो किनारे हैं मतलब कॉर्नर्स पे हैं, वो तो हमें पता है कितने मिलते हैं, वन मिलते हैं। ओके, और यहाँ अपोजिट फेसेस में, अपोजिट फेसेस में आ, दो क्या है, Atoms हैं। ठीक है, तो हमें पता है एक फेस पे कितना मिलता है, हाफ मिलता है। तो अभी इस पे कितने फेस हैं, वन फेस में है, टू फेस में, टू फेसेस में क्या है, Atoms है, तो इंटू टू करेंगे तो ये वन हो जाएगा, तो टोटल कितने हुए, टू। ठीक है, तो एंड सेंटर्ड में कितने होते हैं, two atoms per unit cell होते हैं। आया समझ में? तो I hope आपको ये वीडियो ढंग से समझ में आया होगा। तो चलो ठीक है, thank you.